Hello friends, once again, we are with the topic Present Perfect Continuous Trends, okay? इसकी पैचान, जिस वाक्य में क्रिया के बाद रहा रही रहे आकर हैं, उ, ओ, आ जाएं, एवं निश्चित या अनिश्चित समय बोद दिया हो, उन वाक्यों को Present Perfect Continuous Trends में कहते हैं. Rule, subject, plus has been, object have been, plus first form of the word, plus ng, plus object, plus since object for, plus trend. I, you, April, so have been, बाकी सब subject के साथ has been लगाते हैं, निश्चित समय के लिए हम since लगाते हैं, और अनिश्चित समय के लिए form लगाते हैं, अब निश्चित समय कोन सा होता है, इसको confusion करें, निश्चित समय, निश्चित समय में दिन का भाग, सुबह, दुपेर, शाम, रात, दिन का संडे, मंडे, तुजडे, वरेस्डे, मैनों के लिए, जनवरी, फेबरी, मार्च, अपर में, जून, जुलाई, अगस्त, साल के लिए, 2005, 2006, 2020, निश्चित समय, निश्चित समय, बच्पन से, प्यदाईशी है ना, या स्कूल लाइफ से, यह सब दो होता है, अनिश्चित स समय में, एक मिनिट, पांच मिनिट, एक घंटा, दो घंटे, एक दिन, दस दिन, एक हफ्ता, पांच हफ्ता, एक महिना, दो महिना, ग्यारा महिना, एक साल, आठ साल, ऐसे क्या, अब इसमें सेंटिस बनेगा, मैं सुबे से गाना गा रहा हूं, तो I have been singing a song since morning, मैं दो घंटे से पत्र लिख रहा हूं, I have been writing a letter for two hours, तो कि दो घंटा मतलब पोईसाजी हो सकता, को निश्यत नहीं है, नेगेटिव वाक्यों में, has या have के बाद not लगाते हैं, इंट्रेगेटिव सेंडेंस में, has या have को पन पहले लिखके वाक्यों बनाते हैं, ठीकिना, दोस्तों, यहा तो में जो नेक्स वीडियो भी लेने वाला हूं, पाट्स पे लेने वाला हूं, इसके बाद अपन पास्टेंस में कंटिन्यू करेंगे, ठीकियो, I hope by this time you can do more and more practice, don't forget to press the subscribe button, then the bell icon also, thank you, have a nice time.